हमारा टॉपिक है वो है Eutrophication. पहले हम समझेंगे कि Eutrophication जो है होता क्या है। सिंपली सिंपली Eutrophication जो होता है वो होता है enrichment of nutrients, enrichment enrichment of nutrients in water body. जब भी न्यूट्रिएंट्स जो है वाटर बॉडी में ज़्यादा हो जाए, एक्सेस अमाउंट में हो जाए, न्यूट्रिएंट्स जब भी वाटर बॉडी में ज़्यादा हो जाए, इसको हम कहते हैं Eutrophication. Eutrophication is the phenomena of nutrient enrichment of a water body that initially supports a dense growth of plant and animal life. Eutrophication जो है वो होता है enrichment of nutrients in water body. मतलब क्या है इनरिचमेंट ऑफ वाटर बॉडी का मतलब क्या है? इनरिचमेंट का मतलब है जब भी न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, न्यूट्रिएंट्स वो एक वाटर बॉडी में, जैसे कि रिवर्स, पॉन्ड्स, लेक्स है, उनमें न्यूट्रिएंट ज़्यादा हो जाए, इसको कहते हैं हम eutrophication. Simply enrichment of nutrients in water body, जिसको हम Eutrophication कहते हैं। इससे क्या इफेक्ट पड़ता है? क्यों न्यूट्रिएंट ज़्यादा होने से वाटर बॉडी में पोल्यूशन होता है या वाटर बॉडी में क्या इफेक्ट होता है? जब भी न्यूट्रिशन जो है ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में, ये इफेक्ट करते हैं प्लांट लाइफ को भी और एनिमल लाइफ को भी। कैसे? जैसे कि वाटर बॉडी में जो है प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं, जो छोटे छोटे वो प्लांट्स होते हैं वाटर बॉडी में, जब भी न्यूट्रिएंट ज़्यादा होते हैं इस वाटर बॉडी में, तो जो ये प्लांट्स हैं ये ज़्यादा ग्रोथ करते हैं, ज़्यादा ग्रोथ। जब ये ज़्यादा ग्रोथ करते हैं वाटर बॉडी में, तो ये एक लेयर बिछाते हैं वाटर के सरफेस पे, एक लेयर बिछ जाती है इन प्लांट्स की, जिससे कि जो सनलाइट आती है वो इसी जो है इन्हीं प्लांट्स पर पड़ती है। तो ये जो प्लांट्स जो है ये सनलाइट नीचे नहीं छोड़ते हैं, जिससे कि जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, फिशेस जो है, उनको जो है सनलाइट नहीं मिलती है, या जो अदर एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनको सनलाइट नहीं मिलती है, इसी वजह से उनकी डेथ होती है। या या जो अदर प्लांट्स होते हैं प्रेजेंट इन वाटर बॉडी, उनको भी जो है सनलाइट नहीं मिलती है, तो उनकी फिर डेथ हो जाती है। क्यों है Eutrophication? क्या होता है इनरिचमेंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स? जब भी न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में, जिससे कि जो प्लांट्स होते हैं, एल्गी जो होते हैं प्लांट वाटर बॉडी में, वो ग्रोथ ज़्यादा करते हैं। जब वो ग्रोथ ज़्यादा करते हैं तो वो एक सरफेस जो है वाटर पर उनकी जो है वाटर पर वो सरफेस बनाते हैं, जिससे कि सनलाइट जो है वो नीचे नहीं छोड़ते, जिसके की वजह से जो फिशेज़ हैं और जो एक्वेटिक एनिमल्स या हम कहेंगे शॉर्ट में एक्वेटिक प्लांट्स जो हैं उनकी डेथ होती है। हम देखेंगे कि, कि क्या होता है। It is caused by run off from fertilizer fields, suburban lawns, feed lots and detergent rich sewages. कैसे होता है Eutrophication, कैसे आते हैं ये न्यूट्रिएंट्स एक वाटर बॉडी में? फर्टिलाइज़र्स का हम इस्तेमाल करते हैं अपने, जैसे कि हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में हम फर्टिलाइज़र्स का इस्तेमाल करते हैं। जो वो जब रेन जब रेन होती है तो ये फर्टिलाइज़र्स जो है ये वाटर बॉडी में आ जाते हैं, उनसे जो है न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं वाटर बॉडी में। और जो डिटर्जेंट्स हम इस्तेमाल करते हैं उनसे जो वो भी जो है वाटर बॉडी में पहुंच जाते हैं, इसी वजह से जो है न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं वाटर बॉडी में। ऑर्गेनिक लोडिंग और occurrence of excessive organic matter occurs inside water. जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, organic matter means living matter, living, inorganic means non living. जो ऑर्गेनिक मैटर होता है ये ज़्यादा होता है, फिर जब न्यूट्रिएंट इनरिचमेंट होती है वाटर बॉडी में तो जो ये ऑर्गेनिक मैटर है ये ज़्यादा हो जाता है इस वाटर बॉडी में। The rapid growth of water plants specially the algae is called bloom. मैंने पहले ही बताया जब ये न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में तो जो प्लांट्स है ग्रीन प्लांट्स जिनको हम एल्गी भी कह सकते हैं जो वाटर बॉडी में, तो उनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है। जब उनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है उनको हम कहते हैं algal bloom. Algal bloom means कि ग्रोथ जब ज़्यादा होती है, रैपिड ग्रोथ जब होती है एल्गी की वाटर में, तो इसको हम कहेंगे algal bloom. Algal blooms cut off light from submerged plants causing their death. जो एल्गल ब्लूम जब होता है वाटर बॉडी में वो सनलाइट जो है नीचे नहीं छोड़ती है बाकी प्लांट्स और एनिमल्स को, जिनकी वजह से उनकी डेथ होती है। This decrease dissolved oxygen replenishment inside water. जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होता है, मतलब क्या है डिसॉल्व, जो ऑक्सीजन वाटर में प्रेजेंट होता है वो डिक्रीज होता है, वो डिक्रीज होता है। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है Eutrophication की वजह से डिक्रीज होता है। Blue green algae present in the bloom also release toxins. जो ब्लू ग्रीन एल्गी फिर प्रेजेंट होता है इन ब्लूम्स में, जो एल्गल ब्लूम था, ये कुछ जहरीली चीज़ छोड़ता है। Both toxicity and decreases oxygen level kills aquatic animal. जब ये टॉक्सिन्स छोड़ता है, ख़तरनाक जो केमिकल्स छोड़ता है, इससे कि जो है एक्वेटिक एनिमल्स और प्लांट्स की डेथ हो जाती है।
हम एक और स्लाइड देखेंगे Eutrophication की। इसमें कहा गया है it is the process in which there is a decrease in the concentration of dissolved oxygen in water. मैंने पहले ही बताया जिस वाटर बॉडी में Eutrophication हुई होगी वहाँ डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है डिक्रीज़ हुआ होगा, मीन्स कि पोल्यूशन है वहाँ पे because of excessive growth of algae. जो एल्गी क्यों ये डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन डिक्रीज़ हुआ होता है? क्योंकि जो ज़्यादा ग्रोथ हुई है एल्गी की, इसी की वजह से जो है डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो डिक्रीज़ हुआ है। और increase in the nutrient concentration in the water body या डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन सिंपली जो है जब भी Eutrophication ज़्यादा न्यूट्रेंट्स हो जाए वाटर बॉडी में या एल्गल ब्लूम हो जाए वाटर बॉडी में तो डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो डिक्रीज डिक्रीज होता है। This occurs because of continuous sewage disposal in water body. किसकी वजह से न्यूट्रेंट ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में? मैंने पहले ही आपको बताया फर्टिलाइज़र्स की वजह से, डिटर्जेंट्स की वजह से, जो ये डिस्पो डिस्पोजल सीवेज जो आता है, गार्बेज जो आता है वाटर बॉडी में, इसी की वजह से जो है इनरिचमेंट ऑफ न्यूट्रेंट्स होता है। It also occurs when fertilizers are washed into the water body from the nearly field. जब हम फर्टिलाइज़र्स इस्तेमाल करते हैं एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर सेक्टर में, जब वो वॉश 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 होते हैं, washed into the water bodies होते हैं, जो उन नदियों के बगल में जो वाटर या हॉर्टिकल्चर फील्ड्स होते हैं उनमें से जो फर्टिलाइज़र्स हमने इस्तेमाल किए होते हैं वो इस वाटर बॉडी में आते हैं। Sewage and fertilizers provide a lot of nutrients to the phytoplanktons in the water body and results in excessive growth of algae, also known as algal bloom. जो फर्टिलाइज़र्स हैं और सीवेज हैं ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रेंट्स जो है देते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स को। फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं प्रोड्यूसर्स, जैसे कि प्लांट्स होते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स वाटर बॉडी में फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं प्लांट्स को, या एल्गी जो है, एल्गी जो है उनको भी फाइटोप्लैंक्टन्स कहते हैं। ये न्यूट्रेंट्स देते हैं, यानी कि सीवेज और फर्टिलाइज़र जो है न्यूट्रेंट्स देते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स को, जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है, यानी एक्सेसिव ग्रोथ होती है, ज़्यादा ग्रोथ होती है। और जब उनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है, उनकी पॉपुलेशन जो है ज़्यादा होती है, डेंसली होते हैं, यानी कि ज़्यादा जितने ये होने चाहिए वाटर बॉडी में इससे ज़्यादा उनकी ग्रोथ होती है। तो इस फिर इसी को हम कहते हैं एल्गल ब्लूम। जब एल्गी ज़्यादा ग्रोथ करे इसको कहते हैं हम algal bloom. When the algae subsequently die, जब एल्गी डाई होता है the aerobic decomposers become active and rapidly consume the dissolved oxygen from the water body during the decomposition of algae. जब ये एल्गी मर जाते हैं, जो प्लांट्स डेंसली ग्रोथ हुए होते हैं, जब ये मर जाते हैं तो डिकम्पोजर्स आते हैं, वो उनको कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, डिकम्पोज करते हैं, जिसकी वजह से जो है डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो कम होता है वाटर बॉडी में। This drastic depletion of oxygen causes the death of the entire aquatic life in the water. जो ही ये डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन डिक्रीज होता है वाटर बॉडी में, इसी की वजह से जो है डेथ होती है एक्वेटिक एनिमल्स और प्लांट्स की। जो Eutrophication है, इनरिचमेंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जब भी न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में, इसको हम Eutrophication कहते हैं। Eutrophication की वजह से जो एल्गी होते हैं वाटर बॉडी में वो ज़्यादा ग्रोथ करते हैं, जिसकी वजह से एल्गल ब्लूम होता है, वो सरफेस बनाते हैं, वाटर वाटर की सरफेस पे वो लेयर बनाते हैं, जिसकी वजह से वो सनलाइट नीचे नहीं छोड़ते हैं। तो अल्टीमेटली जो है उनकी फिशेस जो होते हैं वाटर बॉडी में या अदर एक्वेटिक एनिमल्स, उनकी डेथ हो जाती है। और डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन, जो ऑक्सीजन वाटर में प्रेजेंट होता है वो डिक्रीज़ होता है Eutrophication की वजह से। इसके बाद जो है हमारा अगला Eutrophication जो है, एक पोटोमैक रिवर, आप लिख लीजिए ये एग्जांपल है, पोटोमैक रिवर जो है, Potomac M A C P O T O M A C, Potomac river जो है ये यूएसए में, river in USA, in USA, Potomac river जो है यूएसए में ये ये सफ़र कर रहा है यूट्रॉफी, यानी कि इसमें Eutrophication हुई है। इसके बाद जो है हमारा अगला टॉपिक वो है Biomagnification। Biomagnification को ही हम कहते हैं बायोलॉजी, bio amplification, bio amplification, biomagnification या बायो एम्पलीफिकेशन या बायोलॉजिकल मैग्निशन मैग्निफिकेशन इसको हम कहते हैं। बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन या बायोमैग्निफिकेशन या बायो एम्पलीफिकेशन, तीन नाम है, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, बायो एम्पलीफिकेशन या biological M biological magnification is the phenomena of increase in the concentration of harmful non biodegradable chemical substances in the water body, in the body of living organism at each trophic level of food chain. जब भी जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं, जब इनकी कंसंट्रेशन जो है वो इंक्रीज़ होती है ट्रॉपिक लेवल्स में, जब इनकी कंसंट्रेशन जो है हार्मफुल जो केमिकल सबस्टेंसेस होते हैं उनकी कंसंट्रेशन जब लिविंग ऑर्गेनिज्म में इंक्रीज़ होती है, इसी को हम कहते हैं bio amplification. Increase in the concentration of toxicants at successive trophic level, जिसको हम कह सकते हैं Biomagnification. यानी कि जब टॉक्सिन्स जो है, जब हार्मफुल नॉन बायोडिग्रेडेबल सबस्टेंसेस जो है वो इंक्रीज़ हो जाए ऑर्गेनिज्म, एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में या trophic level to trophic level increase हो जाए, इसी को हम कहते हैं biomagnification. Increase in the concentration of harmful non-biodegradable chemical substance in the body of living organism at each trophic level of a food chain. This occurs because of increase in the concentration of harmful chemicals. किसकी वजह से ये Biomagnification होता है? जब हार्मफुल केमिकल्स जो है वो इंक्रीज, उनकी कंसंट्रेशन जो है इंक्रीज होती है, सच एज पेस्टिसाइड, जो हम पेस्टिसाइड्स, पेस्ट्स को मारने के लिए जो हम दवाई जो है, केमिकल्स जो है, पेस्टिसाइड्स जो है इस्तेमाल करते हैं, जब उनका इस्तेमाल ज़्यादा होता है, जैसे कि D D T, dichloro diphenyl trichloro ethane, जैसे कि D D E, dieldrin etcetera and heavy metals, जब इनकी कंसंट्रेशन यानी कि पेस्टिसाइड्स की डी डी टी जिसमें आता है, डाइल्ड्रिन आता है, या हैवी मेटल जिसमें मरकरी, कैडमियम, टिन, लेड आता है, उनकी कंसंट्रेशन जब इंक्रीज़ हो जाए तो इसी से जो है Biomagnification होता है। In the water bodies that can not be degraded by the micro organism. जो ये डी डी टी है या heavy metals, mercury, cadmium, lead है, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, यानी कि उनको कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है डिकम्पोज नहीं करता है। It leads to the poisoning of the predatory birds that eats fish such as kingfisher, ospreys and loons. For example, biomagnification of mercury in the fishes through the food chain results in Minamata disease in fish eating human population. Biomagnification से अब क्या असर जो है ऑर्गेनिज्म में पड़ जाता है? अगर वाटर बॉडी में मरकरी प्रेजेंट है, मरकरी उसको अगर कंज्यूम करे फिश, मरकरी को, मरकरी जो है वाटर बॉडी में प्रेजेंट है, इसको खाया फिश ने, फिश कौन खाता है? ह्यूमन।
ह्यूमन ने कौन सा फूड खाया था जिसमें मरकरी था, मरकरी जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, जो डिकम्पोज नहीं होता है, ये किस में पहुंचा? फिश में। फिश से किस में पहुंचा? ह्यूमन में। ह्यूमन में यही इफ़ेक्ट करता है, यानी कि एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल से ये ट्रांसफ़र होता है, इसी को कहते हैं Biomagnification. जैसे कि मरकरी से जो डिजीज़ होती है, मरकरी अगर वाटर बॉडी में मरकरी प्रेजेंट है तो हमने वो पानी जो है पिया, फॉर ड्रिंकिंग पर्पज़ हमने जो पानी है इस्तेमाल किया, अगर हमने वो पानी पिया जिसमें मरकरी हो तो हमें डिजीज़ हो सकती है Minamata, Minamata disease, Minamata disease जो है ये मरकरी की वजह से होता है। अगर हमने वो पानी पिया जिसमें लेड प्रेजेंट है, एल ई ए डी, तो डिसलेशिया हो सकता है, dys D Y S L E X I A, dyslexia हो सकता है। अगर कैडमियम, कैडमियम वाटर में प्रेजेंट है, कैडमियम, कैडमियम वाटर में प्रेजेंट है तो हमें डिजीज़ हो सकती है itai itai, I T A I, I T A I, itai itai बोलते हैं, जिसमें जो है बोन्स जो है वो वीक हो जाते हैं। इटाई इटाई डिजीज़ जो है कैडमियम की वजह से होती है। अगर हमने वो पानी पिया जिसमें आर्सेनिक हो, आर्सेनिक, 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 तो हमें सिक, तो अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए, स्किन कैंसर हो सकता है, स्किन कैंसर हो सकता है। मैंने आपको बताया किस केमिकल की वजह से कौन कौन बीमारी हो सकती है अगर हमने इन ये वो पानी पिया जिसमें इन केमिकल्स की मौजूदगी होगी। हमने अभी तक पढ़ा Eutrophication. Eutrophication होता है इनरिचमेंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जब वाटर बॉडी में न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा हो जाए, लाइक नाइट्रोजन ज़्यादा हो जाए, फास्फोरस ज़्यादा हो जाए, या डिटर्जेंट्स हो जाए, या फर्टिलाइज़र्स की वजह से जो है न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं वाटर बॉडी में, जिसकी वजह से जो एल्गी प्रेजेंट होते हैं वाटर बॉडी में वो ज़्यादा ग्रोथ करते हैं। जब वो ज़्यादा ग्रोथ करते हैं तो वो एल्गल ब्लूम कर जाते हैं, यानी कि एल्गी ज़्यादा होते हैं, जितनी होनी चाहिए वाटर बॉडी में एल्गी उससे ज़्यादा बहुत होती हैं, जिसकी वजह से वो सनलाइट जो है नीचे नहीं छोड़ते हैं, जिससे डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो डिक्रीज़ होते हैं, जिसकी वजह से एक्वेटिक एनिमल्स और प्लांट्स की डेथ हो जाती है। फिर मैंने एक एग्जांपल दी पोटोमैक रिवर जो यूएसए है, ये Eutrophication का शिकार हुआ है। फिर हमने Biomagnification, जिसको हम बायो एम्पलीफिकेशन और बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन भी कहते हैं, वो होता है increase in the concentration of toxicants of successive trophic. जब भी जो हार्मफुल नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस होते हैं, जो हमारी सेहत के लिए केमिकल जो है ठीक नहीं होते हैं, फ़ायदेमंद नहीं होते, जो हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, जब भी उनकी कंसंट्रेशन जो है ट्रॉपिक लेवल में इंक्रीज़ हो जाए, इसको हम कहते हैं Biomagnification. इसमें कौन कौन आता है, कौन कौन जो है Biomagnification करता है, जिसमें डीडीटी आता है, मरकरी आता है, आर्सेनिक, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइज़र्स जो है ये पास हो सकते हैं from one trophic level to another trophic level, जिसमें मैंने आपको एग्जांपल दी है। अगर वाटर में मरकरी प्रेजेंट है, मर जो है फिश ने उसी वाटर यानी फिश ने जो है मरकरी खाया, फिश को ह्यूमन ने खाया, तो जो मरकरी है ये फिश में ट्रांसफ़र हुई, फिश से ये ह्यूमन्स में ट्रांसफ़र हुई। फिर मैंने आपको बताया अगर मर वाटर में मरकरी प्रेजेंट है, इससे मिनीमाता डिजीज़ हो सकता है और ड्रॉप्सी हो सकता है फिशेस में। मिनीमाता डिजीज़ होता है मरकरी से, लेड से जो होता है, लेड अगर प्रेजेंट हो वाटर में, डिस्लेशिया, आर्सेनिक से स्किन कैंसर, कैडमियम से इताई इताई। और डीडीटी जो है, डीडीटी को डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो ईथेन कहते हैं। ये इफ़ेक्ट करता है कि जो थिनिंग ऑफ एग शेल्स जो होते हैं, बर्ड्स के एग्स जो होते हैं उनको बहुत थिन करता है। और जो पॉपुले जो जब जो अंडे होते हैं, जब वो ब्रेकेज हो, ये उनकी ब्रेकेज में डिले करता है, जिसकी वजह से जो है बॉडी जो बर्ड्स की पॉपुलेशन है वो डिक्रीज़ होती है। सिंपली जब भी eutrophication हो वाटर बॉडी में तो जो डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो डिक्रीज़ होता है, यानी कि फिर ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो बढ़ जाती है। Thank you. होप आपको ये जो lecture है पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching.